नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, ग्रुप डी रिजल्ट को लेकर और PET डेट को लेकर एक और नोटिस निकल के आया है। ये दोबारा आरआरसी सिकंदराबाद की जो वेबसाइट है, आप सर्च भी करेंगे गूगल तो ये आप सर्च करते हो आरआरसी सिकंदराबाद, तो सबसे पहले जो वेबसाइट ओपन होती है ये आरआरसी यानी रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की ऑफिशियल वेबसाइट है, न कि आरआरबी की। जो आरआरसी भर्ती आपकी ग्रुप डी कंडक्ट करा रही है, तो ये नोटिस जो नया निकल के आया है इस पर आप क्लिक करे, करेंगे तो आज ही डेट का यानी 16 दिसंबर का ये नोटिस निकला है, यानी लेटेस्ट है। इसके नीचे क्या बताया गया है वो देख, उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो कैंडिडेट एसएससी जीडी या फिर टेन प्लस टू एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज से ही वो मॉक टेस्ट लगाना कंटिन्यू कर लीजिएगा, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, टाइम मैनेजमेंट बेहतर हो पाएगा, एग्जाम से पहले एग्जाम का माहौल सेट हो जाएगा, कौन सा सेक्शन वीक है समय रहते उसको बूस्ट कर सकते हो, तो ईयरली Testbook Pass दे सकते हो, जितने चाहे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट लगा सकते हो। टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करना है और आपको यहाँ पर दस परसेंटेज का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो फ्लैश सेल चल रही है, ट्वेंटी फोर आवर्स की डील का आप लाभ उठा सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Testbook Pass का फ़ायदा क्या है, एक नहीं छः सौ चालीस प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास के अंतर्गत आप अटेम्प्ट कर सकते हो, जो सेम पैटर्न डैशबोर्ड पर आधारित रहते हैं। अब देखते हैं इस नोटिस में क्या बताया गया है। तो सबसे पहले तो ये ऑफिशियल नोटिस आप मान के चलिए, नीचे चेयरमैन के सिग्नेचर, जो रेलवे आरआरसी के अलग चेयरमैन होते हैं और आरआरबी के अलग होते हैं, तो सिकंदराबाद आरआरसी के चेयरमैन है और 16 दिसंबर स्पेशली यहाँ पर डेट भी मेंशन है। अब देखिए, इन्होंने सबसे पहले बताया है कि आपका सीबीटी एग्जाम लेवल फर्स्ट का जो हर नोटिफिकेशन इनका रहता है, ये बताते हैं कि 17 अगस्त से आपके 11 अक्टूबर 2022 को हुआ कंडक्ट, और all the candidate the candidates who have opted for South Central Railway, यानी ये जो आरआरसी सिकंदराबाद है ये साउथ सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत आता है। तो साउथ सेंट्रल रेलवे वाले जो भी कैंडिडेट जहां जिन्होंने अप्लाई किया है साउथ सेंट्रल रेलवे से यानी एससीआर से, और उनको ऐसा लगता है कि वो सीबीटी के लिए क्वालिफाइड हो जाएंगे, expecting to be qualified in CBT, are advise that the physical efficiency test is planned which is likely to be conducted for the short listed candidate from 12 जनवरी 2023 से। बार बार ये नोटिस क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि आपके रिजल्ट के बाद आपको टाइम नहीं मिलेगा। ये कहना चाहते हैं कि तुरंत आपका एक तरीके से हो जाएगा पीईटी, तो बाद में ये ना कहें कि इतना भी टाइम नहीं दिया है। तो पहले ये बार बार नोटिस निकाले हैं ताकि आप तैयार हो जाओ पीईटी के लिए। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि 12 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा पीईटी। जो कैंडिडेट ने एससीआर से अप्लाई किया है, साउथ सेंट्रल रेलवे से अप्लाई किया है, hence all the candidate are advise to practice the events and be ready for PET at short notice of seven to ten days. उनसे पहले उनको एक नोटिस भी मिल जाएगा पीईटी का सात से दस दिन पहले, और एसएमएस और ईमेल के जरिए भी भेज देंगे।
और इससे पहले भी एक नोटिस आया जिसमें रिजल्ट के बारे में बताया गया था कि आपका रिजल्ट है, जिसमें था कि result of CBT shortlisting of candidate for PET currently under process and result are tentatively scheduled to be published in the official website, यानी 24 दिसंबर से पहले आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, ये भी आ चुका था नोटिस। और इससे पहले इन्होंने PET का भी डाल दिया है, बार बार ये बता रहे हैं पी रिजल्ट से पहले PET का नोटिस दे रहे हैं। और यहाँ पर भी इन्होंने बताया था कि आपका PET है वो अलग आरआरसी वाइज जनवरी 2023 से कंटिन्यू हो जाएगी, उस नोटिस में बताए गए बताया भी गया था। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि जो एससीआर वाले कैंडिडेट हैं उनका PET 12 जनवरी 2023 से स्टार्ट हो रहा है। और नीचे इन्होंने क्या बताया है कि PET के लिए आपको क्या क्या तैयारी करनी है, तो मेल कैंडिडेट के लिए 35 किलोग्राम 100 मीटर है और रनिंग है उनकी एक किलोमीटर है चार मिनट पंद्रह सेकेंड में चिप रहेगी। और फीमेल कैंडिडेट के लिए बीस किलोग्राम है सौ मीटर रनिंग है एक किलोमीटर पाँच मिनट चालीस सेकेंड का समय मिलेगा। The persons जो पी डब्ल्यू बी डी वाले कैंडिडेट हैं या फिर जो सी सी डबल ए वाले कैंडिडेट हैं उनको छूट दी गई है PET के लिए। तो ये लेटेस्ट नोटिस है जो कि यहाँ पर इन्होंने नीचे ये भी बताया कि फेक नोटिस से सावधान भी रहें। और जो भी अपडेट होती है लेटेस्ट वो आपको टेलीग्राम पर अपडेट हो जाती है, तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जो कैंडिडेट टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो TTGK कूपन कोड यूज़ कर सकते हो टेक्स्ट बुक में। धन्यवाद।